अगर आप TikTok यूज करते हो, TikTok पे वीडियो देखते हो, then आप TikTok पे कई तरह की वीडियो सर्च करते होगे, कभी-कभी आप किसी के नाम से भी वीडियो सर्च करते होगे, लेकिन अगर आप नहीं चाहते हो कि वीडियो जो भी आपने TikTok पे सर्च करी हो, उसकी हिस्टरी क्रियेट या तो आप नहीं चाहते कि कोई भी आपके TikTok की वीडियो की सर्च हिस्ट्री देखे कि आपने किसको सर्च किया या किसी भी रीजन से आप अपने TikTok की सर्च करी हुई हिस्ट्री डिलीट करना चाहते हैं देन आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप टिक टॉक पर अपनी सर्च करी हुई वीडियो की हिस्ट्री डिलीट कर सकते हो। कि एक मैथेड में आप वन बाई वन करके सर्च कर सकते हो और सेकेंड मैथेड में आप सिंगल क्लिक में सारी हिस्ट्री डिलीट कर सकते हो। देन कैसी करना है देन चलना है यहां पर अपने फोन पे देन उसके बाद यहां पर टिक टॉक की एप ओपन कर लेनी है उसके बाद यह आप होंपेज पे हो यहां पर आपको होंबाले ओप्शन के जस्ट बगल में सर्च वाला ओप्शन दिखाई दे रहा है यहां पर आपको सर्च वाले ओप्शन पर क्लिक करना है जैसे आप सर्च वाले ओप्शन पर क्लिक करोगे उसके बाद यहां पर आपके सामने सर्च बॉक्स आ जाएगा सर्च बॉक्स पर जैसे ही आप जो भी आपने सर्च किया होगर आपकी सर्च करी हुई हिस्ट्री दिखने लगेगी आपकी यहाँ पर सारी हिस्ट्री आगई है कि आपने क्या-क्या किस नाम से क्या लिक हड़े सर्च किया सब कुछ यहाँ पर आ गया है अगर आपको particular कोई एक दो history डिलीट करनी है यहाँ पर जो भी लिखा हुआ जो भी आपकी search history है उसके आगे एक cross का sign है जैसे ही आप cross के sign पे click करोगी then वो history आपके delete हो जाएगी आपको अगर एक की दो history डिलीट करनी है या one by one करके delete करनी है then search history जहाँ पे दी हुई हो उसके आगे cross का sign लगा हुआ है यहाँ पर आपको click करना है और आपकी search history डिलीट हो जाएगी लेकिन अगर आप सारी history डिलीट करना चाहते हो अगर आप one click में की history डिलीट करना चाहते हो then यहाँ पर आपको नीची option दिख रहा है clear all data का clear all history का इस option पर आपको click करना है जैसे आप इस option पर एक single click करते हो उसके बाद आपकी search करी हुई वीडियो की सारी history डिलीट हो जाएगी तो एक click में आप अपने tik-tok की search करी हुई सारी history डिलीट कर सकते हैं इस तरीके से I hope वीडियो आपके लिए useful रही वीडियो कैसे लगी मुझे comment में बताईएगा वीडियो के regarding कोई question ये suggestion और दरना पुछे comment में पोच सकते हूँ वीडियो को like करिएगा वीडियो को share करिएगा अपने whatsapp अपने facebook ग्रूप पे चैनल को subscribe नहीं किया है